दोस्तों आने वाला सीजन लगातार किसी ना किसी एग्जाम का बना हुआ है। नवंबर में काफ़ी सारे फॉर्म भरे गए और भरे जाएंगे वैकेंसी के लिए, और दिसंबर में यही प्रोसेस रहेगा और जनवरी से आपके एग्जाम शुरू हो जाएंगे, बड़े एग्जाम। लेकिन इन एग्जाम में आपको पढ़ना पड़ेगा, अपने आसपास का जनरल नॉलेज है उस पर निगाह रखनी पड़ेगी। तो ऐसे ही काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं जिनको एक एक क्लियर कराने की मैं कोशिश करूंगा, जिनमें से काफ़ी सारे सवाल आने की पूरी पूरी संभावना बनी हुई है। तो आज यहाँ बात करेंगे RCEP Trade Pact के बारे में। RCEP Trade Pact क्या है, फिलहाल ये चर्चा में क्यों है, इसमें कौन से सवाल बन सकते हैं और आपको इनमें से कौन से सवाल निकाल करके नोट्स तैयार करने हैं ताकि आपके आने वाले एग्जाम में जब इसमें से सवाल आए तो आप इसको क्लियर कर जाएं। क्योंकि इस समझौते क्योंकि इस समझौते के थ्रू सरकार चीन को बिल्कुल एक तरीके से नेग्लेक्ट कर चुकी है, उसका बिजनेस ट्रेड है उसको पूरी तरीके से खत्म करने की राह पर चल रही है। तो देखते हैं ये समझौता क्या है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, इसका फुल फॉर्म क्या है, इसके और डिटेल्स क्या हैं। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं RCEP आखिर है क्या, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो RCEP का मतलब होता है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, ठीक है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। अब यानी कि क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी इसको हम हिंदी में कह सकते हैं। ये एक तरीके का ट्रेड एग्रीमेंट होता है या व्यापार समझौता इसको कहते हैं, जो कि मुक्त व्यापार की श्रेणी में आता है। इसे हम FTP कहेंगे या फिर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी कह सकते हैं। अब बात आती है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट आखिर क्या होता है, इसमें क्या क्या चीज़ फ्री होती है। तो यहाँ बात करें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की, तो भाई सीधी सी बात है, FTP मतलब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। यहाँ या तो टैक्स देना ही नहीं होता है, जो भी देशों के बीच समझौता लागू होता है उनको आपस में, या फिर काफ़ी कम टैक्स होता है। तो कुल मिला के दो या अधिक देशों के बीच व्यापार का समझौता होता है जिसमें उन्हें टैक्स में काफ़ी सारी छूट दी जाती है। अब बात कर लेते हैं RCEP मेंबर कंट्रीज की, यानी कि इसमें कितने देश सदस्य हैं और उन देशों के नाम क्या हैं। तो फिलहाल बात करें RCEP में सदस्य देशों की संख्या की, तो पंद्रह सदस्य देश हैं, जिसमें भारत शामिल नहीं है क्योंकि भारत ने नवंबर 2019 में ही इसमें शामिल होने से मना कर दिया था। फिलहाल इसके सदस्य देशों में आसियान देश शामिल हैं, तो हमें आसियान देशों के नाम भी याद होने चाहिए और आसियान क्या है इसके बारे में भी पता होना चाहिए। इसके अलावा आसियान के अलावा पांच और देश शामिल हैं, यानी कि इसका मतलब हुआ आसियान में दस देश और इसके अलावा पांच देश, कुल मिला के इस प्रकार पंद्रह का फिगर आपका बनता है, जिसके नाम एक बार हम यहाँ देख लेते हैं। आसियान का मतलब होता है association of South East Asian Nations, ठीक है। तो इन देशों के नाम एक बार देख लें आप, Brunei, Vietnam, Laos, Cambodia, Thailand, Myanmar, Malaysia, Singapore, Indonesia और फिलीपींस। तो ये तो है आपके आसियान देश जो कि RCEP में शामिल हैं। अब इसके अलावा अन्य और पांच देश भी हैं जो कि RCEP में शामिल हैं। तो वो कौन कौन से हैं? तो वो हैं आपके चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया, ठीक है। फिर से सुन लीजिए, उन दस देशों के अलावा चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया। अब इन देशों की बात करें RCEP Trade Pact में जो देश शामिल हैं उनमें हम बात करें तो उनकी जनसंख्या करीब दो अरब तीस करोड़ है, जो कि विश्व की जनसंख्या का करीब थर्टी परसेंट बैठता है। और इन सदस्य देशों की जीडीपी की बात करें तो 250 खरब डॉलर है, जो कि विश्व की कुल जीडीपी का 45% है, यानी कि काफी धनवान देश है और चाइना का यहाँ वर्चस्व बना हुआ है। अब बात आती है कि इसे फिलहाल क्यों पढ़ा जाए, ये फिलहाल चर्चा में क्यों है। तो भाई ऐसा है कि फिलहाल वियतनाम में चल रहा है आसियान का शिखर सम्मेलन, तो वहां इनमें दस्तखत करने थे इस ट्रेड पैक्ट पर। भारत ने चूंकि नवंबर 2011 में ही मना कर दिया था, लेकिन अभी जो समझौता चल रहा है, अभी जो सम्मेलन चल रहा है, उसमें 15 नवंबर को यानी कि हाल ही में चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया ने इस समझौते पर साइन कर दिए हैं, हस्ताक्षर कर दिए हैं और भारत को भी ऑब्जर्वर मेंबर के तौर पर शामिल होने का आमंत्रण दिया। यानी कि उन्होंने ऐसी व्यवस्था रखी है कि भारत चाहे तो फ्यूचर में, भविष्य में इसमें एज ए मेंबर शामिल हो सकता है। अब वो बिंदु देख लेते हैं जो महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहली बात तो आती है माल व्यापार की, यानी कि ट्रेड, यानी कि जो भी चीजों के बीच व्यापार होगा वो इनके बीच में होगा। अगर व्यापार को लेकर कोई विवाद होता है तो उसका निपटान भी ये देश ही आपस में करेंगे। फिर सेवा व्यापार, यानी कि एक दूसरे देशों में सर्विस के लिए आ जा सकेंगे, निवेश कर सकेंगे एक दूसरे देशों में। फिर आता है बौद्धिक संपदा। बौद्धिक संपदा में यही है कि वो बौद्धिक संपदा का यूज कर सकते हैं आपस में एक दूसरे का। डिजिटल व्यापार, ये सबसे बड़ा एक बिंदु है यहाँ। डिजिटल व्यापार का मतलब क्या होता है कि जो भी ई कॉमर्स के थ्रू ये लोग आपस में एक दूसरे में बिजनेस कर सकेंगे एक दूसरे देशों में, और उसमें इनको काफी सारी छूट मिलने वाली है। तो ई कॉमर्स का ट्रेंड यहां भी शामिल किया गया है। तो ये पांच बिंदु नीचे के आप देखें, बौद्धिक संपदा, डिजिटल व्यापार, फाइनेंस और टेलीकॉम, ये पांच बिंदु, ये चार बिंदु नए शामिल किए गए हैं इसमें। तो कुल आठ बिंदु हैं: माल व्यापार, विवाद निपटान, सेवा व्यापार, निवेश, बौद्धिक संपदा, डिजिटल व्यापार, फाइनेंस और टेलीकॉम। तो टेलीकॉम और डिजिटल व्यापार ये दोनों बिल्कुल आधुनिक तौर पर शामिल किए गए बिंदु हैं, इनके बिना आज व्यापार की कल्पना नहीं की जा सकती। टेलीकॉम की बात करें तो एक दूसरे के देशों में विभिन्न कंपनियां एक दूसरे से कॉम्पीट कर सकती हैं, समझौते कर सकती हैं, सेवाएं प्रदान कर सकती हैं, सर्विस प्रोवाइडर बन सकती हैं। अब बात यह आती है सबसे बड़ी चीज कि भारत इस समझौते से दूर क्यों रहा। भाई जब ट्रेड व्यापार होता है आपस में देशों में, तो वहां क्या होता है कि एक दूसरे देश आपस में एक दूसरे को सुविधाएं देते हैं, तो इससे क्या होता है कि चीजें सस्ती होती है और आम जन को लाभ पहुंचता है। लेकिन इससे भी काफी कुछ नुकसान होता है, तो उसको मैं समझा देता हूं। एक्चुअल में RCEP जो सदस्य देश हैं इसमें कुल ग्यारह देश ऐसे हैं जिनके साथ भारत का व्यापार घाटा चल रहा है, यानी भारत इनके साथ आयात तो बहुत ज्यादा करता है इनसे, लेकिन निर्यात बहुत कम करता है। ऐसे में भारत को व्यापार घाटा लगा है पंद्रह में से ग्यारह देशों के साथ। दूसरी बात, मान लीजिए अगर मान लीजिए भारत RCEP सदस्य देशों के साथ समझौता कर लेता तो इसमें क्या होता है कि दुग्ध उत्पाद भी काफी मात्रा में भारत में आते और वो आते न्यूजीलैंड से। तो ऐसे में क्या होता, आम जनता को तो ये चीजें सस्ती मिलती, लेकिन जो यहाँ दुग्ध उत्पाद होता है उससे जो प्रोडक्ट बनते हैं, जो यहाँ डेयरी फार्मिंग है, डेयरी इंडस्ट्री है, उसको काफी ज्यादा नुकसान पहुंचता। तो हम न्यूजीलैंड का दूध दही घी तो खा सकते थे काफी सस्ते में, लेकिन भारतीय दूध दही घी नहीं मिलता और वो सारा जो व्यापार है वो भी चौपट हो जाता है। यानी कि भारत की कृषि, भारतीय कृषि पर भी इसका बहुत ज्यादा फर्क पड़ने वाला था।
तीसरी बात करें, इसमें जो नुकसान होता वो था काली मिर्च, नारियल, रबर, गेहूं और तिलहन। एक्चुअल में सारी वो चीजें हैं जो भारत में पहले से काफी मात्रा में पैदा होती हैं और इस समझौते के तहत क्या होता है, ये विदेशों से आयात होती और वहां चूंकि प्रोसेसिंग का या तकनीकी का काफ़ी ज़्यादा उन्नत अवस्था में है तो वहाँ उनसे वो सस्ती हमारे भारत में आती और भारतीयों को सस्ती मिलती, लेकिन भारत में जब इनकी पैदावार थी वो प्रभावित होती और भारतीय उद्योग पूरी तरीके से इससे डंप हो जाता। तो दोस्तों ये था RCEP Trade Pact, यानी कि कुल मिला के भारत इससे अपने आप को अलग कर चुका है। और वो इसलिए है कि चीन ऑलरेडी पहले से समृद्ध देश है, उसके पास काफ़ी पैसा है तो वो इसको झेल सकता है, लेकिन भारत के पास भारत की जनसंख्या और भारत का व्यापार दोनों आपस में एक दूसरे में इस तरह गुथे हुए हैं कि भारत अगर सस्ते माल का बाहर से आयात करके यहाँ बेचेगा तो भारतीय उद्योगों को नुकसान होगा। इससे जो फायदा मिलने वाला था वो डायरेक्ट मिलने वाला था चीन को, और चूंकि चीन की चीज़ों का भारत पहले से ही बहिष्कार कर रहा है, चाहे चीनी ऐप की बात करें, चाहे चीनी इलेक्ट्रॉनिक सामान की बात करें, चाहे चीनी मोबाइल्स की बात करें, चाहे चीनी खिलौनों की बात करें, चाहे चीनी मसालों की बात करें, तो ये सभी का भारतीय लोग बहिष्कार कर रहे हैं। ऐसे में इस समझौते से भारत ने अपने आप को परे रखा है और इसीलिए फिलहाल ये चर्चा में है। अब आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, यूपीएससी की करें, आरपीएससी की करें या फिर यूपीपीसीएस की करें, किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, इस तरीके के सवाल आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इसमें से इस प्रकार ये बिंदु आपको क्लियर हो जाना चाहिए। फिर भी कोई आपकी क्वेरी है तो आप जरिए कमेंट पूछ सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।